नमस्कार, CNEWS BHARAT में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ ऋचा सिंह। rahul gandhi आजकल विवादों में घिरे हुए हैं। जब से अमेरिका का दौरा किया, यहां भारत में उनका जीना हराम हो गया है। अपने बयानों की वजह से वो आए दिन कोसे जा रहे हैं। आलम तो ये हो गया है कि अब तो उनकी जान पर बनाई है। जी हाँ, कोई उनको दादी इंदिरा गांधी जैसा हाल होने की धमकी दे रहा है तो कोई उनकी जबान काटने वाले को 11 लाख के नाम की घोषणा कर रहा है। आपको हैरानी हुई होगी, मगर ये सच है। शिवसेना विधायक sanjay gaikwad ने rahul gandhi को लेकर एक विवादित बयान दे दिया है। शिवसेना विधायक sanjay gaikwad ने अपने बयानों की वजह से चर्चा में बने रहते हैं। उन्होंने कहा कि rahul gandhi की जीभ काटने वाले को 11 लाख का इनाम दिया जाएगा। अब ऐसा उन्होंने क्यों कहा है, चलिए आपको बताते हैं इस रिपोर्ट में। कांग्रेस नेता rahul gandhi हाल ही में अमेरिका के दौरे पर गए थे। इस दौरान उन्होंने बीजेपी और आरएसएस पर निशाना साधा था। इस दौरान उन्होंने सिखों को लेकर भी विवादित बयान दिया था। अमेरिका में उनके दिए बयानों की वजह से देश का सियासी पारा बढ़ा हुआ है। एक तरफ बीजेपी के एक नेता ने rahul gandhi को दादी जैसा हाल होने की धमकी दी थी, वहीं अब शिवसेना शिंदे गुट के विधायक sanjay gaikwad ने rahul gandhi के लिए विवादित बयान दिया। एक सार्वजनिक सभा में आरक्षण के मुद्दे पर बोलते हुए गायकवाड़ ने rahul gandhi की जीभ काटने वाले को 11 लाख इनाम देने का ऐलान कर दिया। शिवसेना विधायक ने कहा, rahul gandhi ने लोकसभा चुनाव में संविधान खतरे में है का एक ऐसा फेक नैरेटिव फैलाकर वोट हासिल किया था। अब वो देश से आरक्षण खत्म करने की वकालत कर रहे हैं। वो पिछड़े आदिवासियों को दिए जा रहे आरक्षण को 100% खत्म करना चाहते हैं। सभा में sanjay gaikwad ने कहा कि मैं कहता हूं, जो rahul gandhi की जीभ काटेगा मैं उसे 11 लाख दूंगा। शिवसेना नेता के इस बयान के बाद राजनीतिक माहौल गर्मा गया है। बता दें कि 2 दिन पहले केंद्रीय मंत्री रवनीत सिंह बिट्टू ने rahul gandhi पर हमला बोला था। उन्होंने बिहार के भागलपुर में rahul gandhi को बम बनाने वाला और नंबर 1 आतंकवादी बताया था। इसके जवाब में कांग्रेस ने कहा कि rahul gandhi के लिए बीजेपी नेताओं के दिल में नफरत है, इसलिए वो गंदी भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं। वहीं एक बीजेपी नेता ने rahul gandhi को मारने की धमकी तक दी थी। देखा जाए तो इस तरह से बयान देना यकीनन गलत है। किसी भी नेता को इस तरह से धमकी देना लोकतंत्र की मर्यादा का निरादर करना है। लेकिन rahul gandhi को भी अपने बयानों पर ध्यान देने की जरूरत है। लोकतंत्र में प्रतिपक्ष के नेता की अहम भूमिका होती है। अगर वो विदेश के दौरे पर हो तो उस देश के साथ स्थापित संवाद की अहमियत को नकारा नहीं जा सकता। इसलिए rahul gandhi की अमेरिकी यात्रा को विदेश नीति के आईने से समझना जरूरी है। यात्रा के लिए अमेरिका को पहले चुनना शायद उनकी व्यक्तिगत राजनीतिक पसंद हो सकती है, अन्य कारण भी हो सकते हैं। यहाँ महत्वपूर्ण ये है कि उन्होंने किससे मुलाकात की और क्या कहा। उनका एक बयान भारत की विदेश नीति को धराशायी कर सकता है। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप देखते रहिए CNEWS BHARAT. हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।